गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब? आई होप सो आप सब अच्छे होंगे और घर में होंगे। बेटा जैसे कि आप लोग देख रहे हैं जो कंडीशन चल रही है उसके अकॉर्डिंग हम आपको प्रॉपर क्लासेस नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपकी पढ़ाई स्किप होगी। आप लोगों की पढ़ाई कंटिन्यूसली चल सके इसीलिए हम लोगों ने आपके लिए ये Online Classes स्टार्ट किया है। तो बेटा आप सबको इस Online Classes में पार्टिसिपेट लेना है। जैसे आप सेंटर में आके अपने विषय को पढ़ते थे, अपने एक्टिविटीज़ को करते थे और जो आपको होमवर्क मिलता था वो करते थे, वैसे ही आपको जो भी इस Online Classes में आपको करवाया जाएगा उस चीज़ को आप घर में प्रैक्टिस करना और साथ ही साथ जो भी एक्टिविटीज़ करवाए जाएँ वो एक्टिविटीज़ भी आपको करना है और होमवर्क भी आपको करना है। ठीक है बेटा? तो बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने सब्जेक्ट को यानी विषय को स्टार्ट करते हैं। आज मैं क्लासेस ले रही हूँ सेकंड से लेके फिफ्थ तक की क्लास का, लेकिन सबसे पहले हम थोड़ा बहुत जो बेसिक होता है, आप Hindi का विषय का कुछ थोड़ा बहुत बेसिक सीखेंगे। ठीक है बेटा? तो आज का हमारा विषय है वर्णमाला। बेटा आप लोगों को पता है कि माला क्या होती है? माला तो आप सबने देखा होगा। माला कैसी होती है बेटा? एक एक मोतियों को पिरोकर एक पूरी माला बनती है। उसी प्रकार जो वर्णमाला होता है वो वर्णों का पूरे समूह जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। वर्णमाला में दो प्रकार का हमारा समूह होता है, जो एक होता है स्वर और दूसरा होता है व्यंजन। जैसे आप इस चार्ट में देख सकते हैं, ये हमारे स्वर हैं, जिसमें स्वर क्या होता है? स्वर वो होता है जिसके उच्चारण के लिए किसी भी अन्य ध्वनि की आवश्यकता नहीं होती, उसको हम स्वर कहते हैं। स्वर कौन कौन से हैं हमारे? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, अ, ये हमारे बेटा स्वर होते हैं। लेकिन जो ये अंग और अह होता है ये हमारे अयोगवाह वर्ण होते हैं, जो ना पूरी तरह से स्वर्ण स्वर होते हैं और ना पूरी तरह से व्यंजन होते हैं। आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया, जब मैं इसको पढ़ रही थी तो हमारा जो उच्चारण है उसकी जो ध्वनि है थोड़ी सी बदल रही थी। बेटा जब हम कोई भी चीज़ किसी के साथ जोड़ते हैं तो उसका या फिर वजन या क्वांटिटी थोड़ी चेंज हो जाती है। वैसे ही आप लोगों ने देखा होगा जब मैंने इस अ को पढ़ा तो इसको थोड़ा सा धीरे बोला। कैसे बोला? अ।
लेकिन जब मैंने इस आ को बोला, इस आ के साथ आ का एक डंडा भी ऐड हो गया, तो हमने इसको थोड़ा सा जोर से बोला आ। वैसे ही जब हमने इस ई को पढ़ा ए, लेकिन जब इसमें ए को चिन्ह ऐड हो गया तो हमने इसको पढ़ा ई। वैसे ही ओ, उ, री, ए, ए, ओ, औ, अंग, आह। हर ये लिखने में दोनों एक जैसे हैं, लेकिन जब हम इसको उपचार करते हैं, उच्चारण करने के टाइम इसकी जो ध्वनि होती है उसमें ध्वनि परिवर्तन होता है। ठीक है बेटा, तो आप लोगों को समझ में आ गया कि स्वर क्या है। तो उसी प्रकार हम व्यंजन को पढ़ेंगे। व्यंजन क्या है? व्यंजन वो है जिसके उच्चारण के लिए हमें अन्य वर्णों की आवश्यकता होती है। जैसे आप लोगों ने कभी ये बात नोटिस की है, जब हम क को पढ़ते हैं तो सिर्फ हम क नहीं बोलते, उसके साथ एक और ध्वनि आती है अ, क, अ, क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, इ, ट, ठ, ड, ढ, अ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, ह। अब जब भी आप इसको उपचार करेंगे, इन सभी वर्णों के साथ आपको अ का जो वर्ण है उसकी भी ध्वनि आपको हल्की सी सुनाई देगी। बेटा हम लोग हमेशा ये चीज करते हैं कि हमें अ से अंगा तक पूरा याद हो जाता है, लेकिन बच्चों को ये जब हम बीच में से पूछते हैं तो बच्चों को नहीं आ पाता है। तो हमें कभी भी इसको सिर्फ सीधा सीधा नहीं पढ़ना होता है, कई बार हमें इसको आगे पीछे करके ही पढ़ना होता है। जब भी आप घर में इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा, इस तरीके से नहीं बल्कि आगे पीछे करके, जैसे ये उ, उ, ई, इ, आ, अ, इस तरीके से हम इसको पढ़ पढ़ के हम इसकी बोलने का प्रैक्टिस करेंगे। वैसे ही सिर्फ का और का से लेके आहा तक हम सीधा सीधा नहीं पढ़ेंगे, आगे पीछे करके ही पढ़ सकते हैं। जैसे एक और मेथड मैं आपको बताती हूँ, उसमें आप एक ग्रुप बना लीजिए। जैसे मैंने एक छोटा सा ग्रुप बनाया बेटा, जिसमें मैंने पहले क को नहीं लिया, पहले मैंने व वर्ण को लिया है। जैसे आपने व। व अगर आपको लिखना आ गया तो आपको बा भी लिखना आ जाएगा। अब बेटा ये भी दोनों जो वर्ण हैं वो देखने में एक जैसे हैं, लेकिन जब हम इसको उच्चारण करते हैं तो ये बिल्कुल चेंज हो जाता है। जैसे ये व है और ये बा है, बोलने में थोड़ा अंतर है बेटा। ब, बा। अगर हमने ब और बा को बनाना सीख लिया तो हम इसको बार-बार पढ़ने से हमें ये याद भी हो जाएगा और उसी प्रकार हम क को भी बनाना आसान हो जाएगा। ठीक है, अगर हमने व बना लिया तो बा भी बना लेंगे और क भी बना लेंगे। ठीक है बेटा, आज जो हमारा दूसरा ग्रुप है वो है न, म, भ, ग। अगर हमने न बनाना सीख लिया, ठीक है, तो हम म को भी आराम से बनाना सीख लेंगे और उतना ही आसान हमारा भ बनाना होगा और ग बनाना होगा। ठीक है, वैसे ही हमें सीधा सीधा याद ना करके इस प्रकार से हम एक एक जो वर्ण हैं उनको याद भी कर लेंगे और हमें लिखना भी आ जाएगा। वैसे ही ट, ढ, द और ठ। अगर हमने ट बनाना सीख लिया तो ढ बनाने में कितना मुश्किल है बेटा, सिर्फ यहां से एक गोला ही तो बनाना है। अगर हमने ढ बनाना सीख लिया तो द बनाना भी मुश्किल नहीं है, सिर्फ हमें इस लाइन को ऐसे बढ़ा देना है तो द भी बन जाएगा। और उसके बाद जब हम द बनाना सीख लेंगे तो टा के द्वारा हम जब इसको पूरा गोल बना देंगे तो ठ भी हम बनाना सीख जाएंगे। उसके बाद है हमारा छ, घ और ध। अगर हमने छ बनाना सीख लिया, छ को हमने कैसे बनाया, ऐसे बनाया और यहाँ पे एक डंडा लगा देंगे तो हमारा घ भी बनाना आ जाएगा और उसके साथ हमारा ध भी बनाना सीख जाएंगे यहाँ से एक गोला लगा के। कई हमारे वर्ण ऐसे हैं जो एक दूसरे से लिखने के तौर पर मिलते जुलते हैं और अगर हम उनके ग्रुप बना लें, ग्रुप बना के उनको लिखने की प्रैक्टिस करें तो हमें लिखना भी इजी तरीके से आ जाएगा और हम उसका उच्चारण भी अच्छे तरीके से कर पाएंगे। जैसे दूसरा ग्रुप है ज, ज्ञ, च। बेटा आप लोग सब इसको नोट डाउन भी करना ताकि आप इसको घर में प्रैक्टिस कर सको। ठीक है, अब दूसरा ग्रुप है ड, अंगा, झ। अगर हमने ड बनाना सीख लिया तो अंगा बनाना भी सीख जाएंगे और झ बनाना भी हम सीख जाएंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, ये डा बना लिया, अंगा बना लिया। अब अगर हमने अंगा ऐसे बनाया और यहाँ पे एक लाइन बढ़ा दी और एक डंडा ऐसे करके और एक और डंडा ऐड कर दिया, तो हमने झ भी बना ला, आराम से सीख लिया। अब इसके साथ हम या और थ भी बनाना सीख जाएंगे। ये हमारे कुछ ग्रुप है बेटा, ताकि आप लोग सीधा-सीधा स्वर या जो व्यंजन होता है आप उसको सीधा-सीधा याद ना करके लिखने की प्रैक्टिस, एक इजी तरीके से लिखने की प्रैक्टिस भी इसको कर सकते हैं और आप उसका उच्चारण भी साथ के साथ करते रहेंगे। तो बीच-बीच में से जो बच्चे कभी-कभी भूल जाते हैं अपना वर्ण, वर्ण को अक्षर भी बोलते हैं बेटा, तो नॉर्मल भाषा में जब हम अक्षर बोलते हैं तो बीच-बीच में हम, अगर हम मैप किसी भी बच्चे को पूछा जाता है कि ये क्या है, तो बच्चा दोबारा यहाँ से मन में पढ़ना स्टार्ट कर देता है, तब जाके वो बता पाता है इसको ठ। लेकिन अगर हम इस तरीके से ग्रुपिंग ग्रुप को बनाकर इसको लिखने की प्रैक्टिस करेंगे और दो या तीन बार आगे पीछे करके हम इसको रीड करेंगे तो अच्छे से हम अक्षरों को बना भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। तो आप लोगों को बेटा इनके जो ग्रुप्स हैं, जिस तरीके से हम लिखने की प्रैक्टिस और उच्चार करने की प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो ग्रुप मैंने बता दिया है। अब कोई भी बच्चा सीधा-सीधा क से लेके ह तक याद नहीं करेगा, आप ऐसे एक एक ग्रुप बना के लिखने की प्रैक्टिस करेंगे और साथ ही साथ उसका उच्चारण भी करेंगे। ठीक है बेटा। अब हमारा जो स्वर होते कितने होते हैं? ग्यारह, ठीक है। और हमारे व्यंजन कितने होते हैं? तैंतीस। लेकिन व्यंजन में कुछ ऐसे अक्षर भी होते हैं जिनको हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ठीक है बेटा। जो हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं, जो हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं बेटा, वो हमें लिखने में तो हम एक ही अक्षर में लिखते हैं, लेकिन जब उसका उच्चारण करते हैं, वो जो अक्षर बनता है वो एक से ज्यादा वर्णों का बनता है। जैसे हमारा श है, श जो बनेगा वो क और श, इन दोनों को मिलाकर हमारा श बनता है। ठीक है। अब ये श हम किस किस में यूज करते हैं? आप लोगों का जब कक्षा बोलते हैं, जैसे क हो गया, क के साथ ये वाला श इस्तेमाल करेंगे तो क्या बन जाएगा? कक्ष। लेकिन जब इसके साथ आ का डंडा, जो मैंने अभी अब तक आपको करवाया नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल बता रही हूँ कि जब हम इसमें एक आ का डंडा या ऐड कर देंगे तो इसका भी उच्चारण थोड़ा सा अलग हो जाएगा।
कक्षा। पहले हमने कक्ष पढ़ा था, सिर्फ एक डंडे की वजह से, एक मात्रा की वजह से इसका उच्चारण थोड़ा अलग हो गया, कक्ष से कक्षा हो गया। ठीक है बेटा। वैसे ही एक और संयुक्त व्यंजन है जिसको हम करेंगे श्र, जो हमारा दो वर्णों के योग से बनता है, श जमा र, श्र। वैसे ही हमारा त्र, त जमा र, त्र। और जो हमारा ज्ञा है, ज्ञा हमारा बनता है ज जमा या। ये दो दो वर्ड, वर्णों से हमारा एक वर्ण बनता है, यानी कि एक अक्षर बनता है। ठीक है बेटा। तो आप लोग ये सब कुछ लिखें और प्रैक्टिस करें। बेटा जो हमारा क ख ग घ अंगा च छ ज झ इ ट ठ ड ढ अ ट ठ ड ढ अ त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श श ह। इन सबको जब भी हम उपचार करेंगे, कभी भी कोई भी बच्चा क से कबूतर नहीं बोलेगा, क्योंकि बेटा सिर्फ क से हमारा कबूतर शब्द ही नहीं बनता, उसके बदले कई शब्द बनते हैं। जैसे कमल हो गया, कलश हो गया। आपके घर में भी कई ऐसे लोग होंगे जिस जिनका नाम क से स्टार्ट होगा। जैसे कि मेरा नाम क्या है, कल्पना। तो मेरा जो पहला अक्षर है नाम का वो क से शुरू होता है। वैसे ही ख से, ख से भी सिर्फ खरगोश नहीं होगा, ख से खत हो सकता है, ख से खिड़की हो सकती है। काफी ऐसी चीजें हैं जो ख से होगी। तो आप लोग कुछ ऐसी चीजें, एक, एक एक्टिविटीज आपकी ये भी है कि आप लोग अपने घर में कुछ ऐसी चीजें देखेंगे जिनका उच्चारण इन सब वर्णों के द्वारा किया जाता है। ठीक है बेटा। तो अब हम कुछ दो अक्षरों के शब्द को सीखेंगे।
हम बार-बार वर्णों की प्रैक्टिस इसलिए करेंगे लिखने में भी और उच्चारण करने में भी, ताकि हमें जो बीच-बीच में से जो अक्षर हैं वो प्रॉपर तरीके से अच्छे से याद हो जाए। जैसे हम मैंने सिर्फ क ही ले लिया, क हो गया, लेकिन क के साथ मैंने ल लगा दिया तो क्या बन गया ये बेटा? क ल। वैसे ही अगर हमने च ले लिया, हम ला को सेम रखेंगे, च के साथ, सॉरी च के साथ ल लिखा तो हमने क्या हो गया ये? चल। फ ल फल, ब ल बल, ह ल हल। बेटा आप ल ल ल ल ल सबके साथ ला है, तो इट मीन्स अगर आप बार बार इन अक्षरों के साथ ला को बार बार पढ़ रहे हैं तो दोबारा आपको ला याद करने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो ला बार बार बोला गया है, यानी कि रिपीट हुआ है। तो क ल कल, च ल चल, फ ल फल, ब ल बल, ह ल हल। ठीक है बेटा, इसी तरीके से हम कुछ ऐसे अक्षरों को लेंगे, अलग-अलग अक्षरों को आगे लेंगे, लेकिन पीछे वाले अक्षर हम सेम रखेंगे। ऐसे ही कुछ अक्षर हैं, प र पर, व र वर, क र कर, ह र हर, स र सर। अब इन अक्षरों में भी, इन जो शब्दों में भी आपने देखा होगा जो र है वो बार-बार बोला जा रहा है। अगर हम इस तरीके से कुछ शब्द बनाएंगे जो पीछे वाले अक्षर एक जैसे होंगे तो वो बार-बार हम पढ़ने पर हमें ये अक्षर आसानी से याद हो जाएगा। हमें इस तरीके से अक्षरों को याद करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। कुछ बेटा दो अक्षरों के शब्द को हम इस तरीके से भी करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक कप बना दिया। अगर आपको वर्ण अच्छे से बीच-बीच में से भी याद हो गए तो इसको आप जानते हो, आपके घर में देखा होगा कि इसको क्या बोलते हैं, इसको कप बोलते हैं। अब कप में मैंने पा लिख लिया तो हमें कौन सा अक्षर यहाँ पे लिखेंगे जिससे ये पूरा शब्द पूरा होगा? क्या मिस हुआ इसमें? पा लिख लिया तो सिर्फ क्या लिखने की जरूरत है? क, क, पा, कप। ठीक है बेटा, वैसे ही कुछ और शब्द हैं।
इसको भी देखा होगा बेटा सबने अपने घर में, नलका देखा है आप लोगों ने? तो जैसे ही हमने न लिखा तो दूसरा अक्षर क्या आ रहा है बोलने में? न ल। क्या मैंने यहाँ पे न ल लिखा है? नहीं। लेकिन जब भी ऐसे खाली स्थान आप लोगों को मिले तो आप लोग खुद से पहले शब्द को बोलना, बोलने के बाद जो आपको अक्षर इसमें नहीं दिख रहा उस अक्षर को आपको लिखना है। जैसे न लिख लिया, अब हमें क्या लिखना है? नल बनाने के लिए क्या लिखना है? न ल, क्या बन गया? नल। वैसे ही बेटा आप लोगों ने खत तो देखा होगा, अब मैंने यहाँ पे ख लिख लिया, अब आपको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा? तो तो क्या बन गया ये? खत। वैसे हम कुछ और शब्दों को बनाएंगे, जैसे सबने देखा होगा फल। अब मैंने यहाँ पे फल बना दिया है। अब फल में फा तो लिख लिया, लेकिन मैंने क्या नहीं लिखा इसमें बेटा? ल। तो फ ल फल। अब ये है हल, तो मैंने ल लिख लिया है, तो मैंने क्या नहीं लिखा बेटा? इस शब्द में हमारा मिसिंग है ह, तो हम इसको लिखेंगे ह, ह ल हल। इस तरीके से हम शब्दों को जोड़कर और कुछ-कुछ जो शब्द हैं वो पूरा कर कर, जो शब्द हमारे ना लिखे हो हम उसको पढ़कर लिखकर अपने शब्दों को पूरा कर सकते हैं और अपने जो, अ, शब्द हैं उनको खाली स्थानों को इस तरीके से पूरा कर सकते हैं। तो बेटा जिस तरीके से हम लोग क्लास में एक विषय को पढ़ते थे, ठीक है, अभी मैं क्लास ऐसा है कि मैं आपसे कुछ पूछ नहीं पा रही हूँ कि आप लोगों ने इसमें से कितना सीखा है और ना मैं समझ पा रही हूँ, लेकिन आई होप कि आप घर में प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद जब भी हम आपसे पूछे तो ये सब चीज़ें आपकी क्लियर होंगी, ठीक है। तो बेटा आप लोगों को समझ में आ गया ना कि स्वर क्या होता है। स्वर वो होता है जिसे अन्य व्यंजन की उच्चारण के लिए अन्य व्यंजन की जरूरत नहीं होती है। और हमारे स्वर कितने होते हैं? हमारे ग्यारह स्वर होते हैं, ठीक है बेटा।
और हमारे व्यंजन कितने होते हैं? हमारे 33 व्यंजन होते हैं, जिसमें उसके बाद हमारे चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, जो मैं आपको बता चुकी हूँ। एक और चीज़ ये है बेटा, जब भी आप क से लेके हा का उच्चारण करते हैं तो क को हम का नहीं बोलेंगे, ठीक है बेटा, हम उसको क बोलेंगे, हल्के से मुंह को दबाकर, ताकि हम जब मात्राओं को सीखेंगे, मात्राओं को किस तरीके से वो उच्चारण करें, उस चीज़ का हम डिफरेंसेस सीख पाएंगे। जैसे अगर हमने यहाँ पे क को उपचार किया, क, लेकिन जब हम मात्रा सीखेंगे आ की मात्रा, तो हम इसको का पढ़ेंगे, क और क। जिस तरीके से मैंने आपको स्वर के टाइम पे बोला था, जब हमने अ और आ का जो उच्चारण किया था, अ हमने धीरे पढ़ा था, लेकिन जब उसमें आ का एक डंडा आ गया, यानी कि उसका वजन बढ़ गया, तो हमने उसको किस तरीके से बोला, जोर से बोला, अ आ, यानी मुंह को खोलकर, ठीक है। लेकिन जब तक आपका किसी भी अक्षर में कोई भी किसी के चेन या मात्राएं ना हो, तब तक आप उसको थोड़ा सा मुंह को दबा के बोलेंगे, ठीक है। क, ख, ग, घ, अंगा, ठीक है बेटा। इस तरीके से आप क से लेके हाथ तक को उच्चारण करेंगे। अब हमारा एक्टिविटीज की बारी है बेटा, तो एक्टिविटीज हमें इस तरीके से करना है। आप एक शीट लेंगे, ए थ्री शीट लेंगे और उसमें अपने जो हाथ है उसको ऐसे रखेंगे और उसको इस प्रकार ड्रॉ करेंगे, ठीक है बेटा। इस प्रकार से ड्रॉ करने के बाद एक पेड़ बनाएंगे, ठीक है बेटा। और उसके बाद इस पेड़ में आप क्या करेंगे, कलर करेंगे और जो हमने स्वर और व्यंजन को सीखा है, हम स्वर और व्यंजन को इसमें लिखेंगे, ठीक है बेटा। आप जरूरी नहीं कि बिल्कुल लाइन से लिखो, जिस तरीके से मैंने बोला, कभी भी स्वर व्यंजन का कोई भी अक्षर होगा आप लाइन वाइज उसको याद मत करना, आप बीच बीच में से जो ग्रुपिंग मैंने आपको बताई थी उस ग्रुप के अकॉर्डिंग याद कर सकते हैं, ठीक है। तो जिस तरीके से आप यहाँ पे लिख लो, ख लिख लो, क लिख लो, च लिख लो, ट लिख लो, ह लिख लो, ल लिख लो, व लिख लो, पूरा स्वर और व्यंजन आप पूरा लिखने के बाद जो भी अक्षर के शब्द आपके घर के जो घर के मेंबर हैं उनका किसी सबका नाम होगा, तो जिनका भी नाम जिस भी अक्षर से शुरुआत हो रही है आप उसमें गोला लगा सकते हो। जैसे मेरा अक्षर, मेरा जो नाम का जो पहला अक्षर है वो है क, तो मैंने क में गोला लगा दिया, ठीक है। जैसे मेरी सिस्टर का नाम है अल्पना, तो मैंने उसमें आ में गोला लगा दिया। इस तरीके से हमारा कुछ कुछ जो हम क से कबूतर आज तक पढ़ते हुए आए तो हम क से कबूतर ना पढ़ के हम ये भी बोल सकते हैं कि क से मेरे पापा का नाम आता है या मेरी सिस्टर कमला का नाम आता है या मेरे घर में एक कलश है या मेरा कमरा, मेरे पास दो कमरे हैं, यानी कि इन सब में हमने किसको यूज किया? क क क। क से हमारे कई शब्द बनते हैं, वैसे ख ग घ च छ ज, इन सभी जो वर्ण हैं उन सबसे अलग-अलग शब्दों को बनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद मैं आपको ये बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको अपना बनाना है एक्टिविटीज और इसमें पूरा आपको अपने वर्ण लिखने हैं। और वर्ण लिखने के बाद जो भी आपके दोस्त हैं या आपके रिश्तेदार हैं या आपके घर के मेंबर हैं जिनका नाम जिस अक्षर से शुरू होता है आपको उसमें गोला लगाना है। ठीक है, गोला लगाने के बाद आपको कुछ लाइंस खींचनी है और उसमें वो नाम लिखना है। ठीक है बेटा, एक ही एक्टिविटी आपकी ये है। जैसे मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा क्योंकि मेरा नाम में मैंने गोला लगाया है और ये क से शुरू हो रहा है। ठीक है बेटा, उसी प्रकार आपको अपने घर में कुछ वर्ड ऐसे चूज करने हैं जिसमें आप सोचो आपके कौन-कौन से दोस्त हैं। तो पहले आप जो होमवर्क है आपका, परिवार का नाम, ये तीन कॉलम आप लोगों को बनाने हैं। आप अपने परिवार की मदद भी ले सकते हैं क्योंकि कई बच्चों को अभी तक शायद शब्द मात्राएं किस तरीके से बनाना है वो शायद ना आता हो, लेकिन आप अपने परिवार की मदद से इनको अपने परिवार में आपके जो भी सदस्य हैं उनका नाम लिखना है, जो भी दोस्त है उनका नाम लिखना है और जो भी पड़ोसी है उनका नाम लिखना है और उसके जो आगे वाला अक्षर होगा उसमें ऐसे अंडरलाइन करनी है। ठीक है बेटा, ये आपका होमवर्क है। और फिर से मैं बोल रही हूँ, आप लोग घर में रहिएगा और सेफ रहिएगा और प्लीज़ आप इस Online Classes में पार्टिसिपेट करिएगा ताकि आपकी जो स्टडी है वो कंटिन्यूसली चल सके।